अमेरिका में कपास की फसल कमजोर रहने से इसके दामों ने 10 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जिसका सीधा असर भारत पर भी हुआ है और भारत में भी cotton के भाव रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुँच गए हैं। जानकारों का कहना है कि cotton में तेजी अभी थमेगी नहीं और आगे भी यह जारी रहेगी। भारतीय फसल भी कमजोर होने की आशंका से cotton की कीमतों में भारी उठापटक का माहौल देखने को मिल रहा है। ताजा आंकड़ों के मुताबिक पिछले हफ्ते तक देश भर में कपास की बुआई 123 लाख दस हजार हेक्टेयर में हो चुकी है। वहीं अगर देखा जाए तो cotton की कीमतें लगातार तेजी के साथ कारोबार करती हुई दिखाई दे रही हैं। आईसीआई cotton में आई मजबूती के साथ ही कपास उत्पादक इलाकों में भारी बारिश और कीड़ों की वजह से फसल खराब होने की खबरों के चलते भारतीय बाजार में cotton की कीमतों में छियालीस हजार रुपये प्रति गांठ के ऊपर की मजबूती देखने को मिली थी। आगे जानकारों का कहना है कि अगस्त में अभी तक cotton की कीमतों में करीब आठ फीसदी की ऑलरेडी तेजी आ चुकी है। लगातार बारिश ने कपास की फसल पर नेगेटिव असर डाला है और ऐसा लग रहा है कि cotton की कीमतों ने इस साल देश के अनुमानित अधिक फसल के आंकड़े को नजरअंदाज कर दिया है और कीमतें आगे भी ऐसे ही बढ़ती रहेंगी। तो फिलहाल के लिए माना यह जा रहा है कि आगे चलकर कीमतों में मजबूती बनी रहेगी। Bureau report, market times TV.